अपने घर वालों को टेंशन में डालते हैं कि आप लोग हमें यहाँ पर पैसे भेजो। ऊपर से यूनिवर्सिटी आपके अंदर ज़्यादा प्रेशर डालती है तो आप लोगों को हम डेफर कर देंगे। नेक्स्ट मंथ का रेंट और आपके एक्सपेंसेस होने चाहिए, ठीक। अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to our new video. तो यार कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से हो गए, ठीक ठाक हो गए। तो यार बहुत सारे स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट थी कि हम लोग सितंबर इनटेक के अंदर आ रहे हैं, तो हमें थोड़ा सा गाइड कर दें कि कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें पाकिस्तान से या इंडिया से करके आनी चाहिए और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि हमें यहाँ पर करनी है, यानी कि कुछ ऐसी चीज़ें बताएं जो गलतियां हों बेसिकली जो हम ना करें, ठीक है। तो मैं बेसिकली आपको थोड़ा सा आज इंटरेस्ट दूंगा उन स्टूडेंट्स के लिए जो कि सितंबर इनटेक के अंदर आ रहे हैं, और आप लोगों के लिए एक छोटी सी गुड न्यूज़ है वो भी मैं आपसे आगे जाके वीडियो के अंदर शेयर करने वाला हूँ। तो भाई सबसे पहले कोई भी स्टूडेंट जो कि सितंबर इनटेक के अंदर आ रहा है, सबसे पहली गलती वो कहाँ पे क्या करता है और उसको क्या करना चाहिए, ठीक है, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। वो ये है कि जो भी स्टूडेंट आ रहा है सितंबर इनटेक के अंदर, तो भाई याद रखे कि आप लोग अपना ऑफ़र लेटर लाजमी पढ़ के आओ, ठीक है। सबसे बड़ी गलती क्या होती है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं प्लान कर लेते हैं कि हम लोगों को जाना है, कुछ भी नहीं पूछते वो कंसल्टेंट से, ठीक है। जैसे वो कहता रहता है कि फ़ीस जमा करवाओ, इस यूनिवर्सिटी में जाना है, सब कुछ वैसे ही करते रहते हैं लेकिन ख़ुद कुछ भी नहीं देखते, ठीक है। बाद में जब इधर आते हैं तो उनके साथ सबसे बड़ा मसला क्या आता है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम स्टूडेंट्स के साथ क्या आती है, जब वो सितंबर इनटेक या किसी भी इनटेक के अंदर आते हैं तो मसला ये होता है कि वो लोग अपने ऑफ़र लेटर अच्छे से पढ़ के नहीं आते, और जैसे ही वो यहाँ पर आते हैं तो यूनिवर्सिटी उनको कहती है कि भाई आप लोगों की इतनी फ़ीस रिमेनिंग है, आप फ़ीस जमा करवाओ, ठीक है। और उसके बाद उनके साथ क्या आता है कि वो यहाँ आके टेंशन में पड़ जाते हैं, अपने घर वालों को टेंशन में डालते हैं कि आप लोग हमें यहाँ पर पैसे भेजो, ये हो गया वो हो गया। तो ऊपर से यूनिवर्सिटी आपके अंदर ज़्यादा प्रेशर डालती है, थोड़ी देर के बाद आपको मेल्स करने लग जाती है कि भाई आप लोगों को हम डेफर कर देंगे। तो ये जो प्रेशर्स है ना वो बहुत ज़्यादा बंदे के ऊपर बिल्टअप करते हैं। फिर यहाँ पे आके स्पेशली जब आप यहाँ पहुँच जाते हो फिर आप सोचते हो कि यार इतने पैसे लगा के आया हूँ, यहाँ पर आ गया हूँ और अब मैं वापस जाऊँगा। तो भाई आपने ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी। जो भी स्टूडेंट आ रहा है अपना ऑफर लेटर पढ़ के आओ। ख़ास तौर पे जो मैंने देखा है, हाँ, क्योंकि मेरी बेसिकली यूनिवर्सिटी हार्टफोर्डशायर है, तो मुझे ज़्यादातर शायद इसी वजह से यूनिवर्सिटी ऑफ हार्टफोर्डशायर के स्टूडेंट ज़्यादा मैसेज करते हैं और वो पूछते यही हैं कि हमें कितनी फ़ीस पे करके आनी है, ठीक है। तो बाकी भी जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनको भी मैं यही मशवरा दूंगा, अपना ऑफर लेटर पढ़ो, ठीक है। होता क्या है कि बहुत सारे स्टूडेंट ये गलती करते हैं कि आपको आपका कंसल्टेंट कहता है कि फाइव थाउजेंड जो आपका है इनिशियल डिपॉजिट है आपको पे करना है और आप लोग यूके आ जाओगे, ठीक है। आप लोग क्या करते हो, वो इनिशियल डिपॉजिट जमा करवाते हो, ऑफर लेटर आता है, कैश लेटर आता है, सब कुछ हो जाता है, फ़ीस जमा हो जाती है और आप लोग इवन के यूके भी आ जाते हो, ठीक है। और एक हफ्ते के बाद, एक महीने के बाद यूनिवर्सिटी क्या है वो आपको मेल करती है कि आप लोगों की इतनी फ़ीस पेंडिंग है, आप लोगों को इतनी फ़ीस अभी पे करनी है। तो बाद में मुझे मैसेज करते हैं मतलब ये मसला हो गया, यूनिवर्सिटी ऐसे कर रही है। तो भाई आपकी अपनी गलती है, आप लोग अपने ऑफर लेटर्स नहीं पढ़ते, ठीक है। इनिशियल उस पर लिखा होता है कि आप फाइव थाउजेंड पे करके यहाँ पर आ सकते हो, लेकिन आप साथ में ये नहीं पे करते कि आप लोगों की इनरोलमेंट फ़ीस जो है वो कितनी होती है, ठीक है, या टोटल फ़ी जो पहले सेमेस्टर के लिए आपको कितनी पे करनी होती है। वो जो कंसल्टेंट आपको बेसिकली गाइड करता है वो इतना ही गाइड करता है कि आप लोग यूके कितने पैसों में पहुंच जाओगे, ठीक है। वो आपको कम से कम बजट दिखाता है। मुझे कोई भी स्टूडेंट जो है, क्योंकि मैं खुद भी कंसल्टेंसी का काम करता हूँ, तो मुझे भी बहुत सारे मैसेज करते हैं, तो मैं उनको डायरेक्ट वो अमाउंट बताता हूँ, कम से कम अमाउंट बताता हूँ कि भाई जितने में आप लोग यहाँ पर आ सकते हो और सेफ़ आ सकते हो। कंसल्टेंट बेसिकली क्या करते हैं, वो आपको उतने पैसे बताते हैं, मिनिमम अमाउंट बताते हैं जिसमें आप भी खुश, आपके पेरेंट्स भी खुश, लेकिन जब आप यहाँ पर आ जाते हो तो आप लोगों के लिए वो तंगी बन जाती है, ठीक है। तो आप लोगों ने करना ये है कि अपने कंसल्टेंट से पूछो कि भाई कितनी फ़ीस जो है हमें इनरोलमेंट के लिए भी पे करनी है और कितनी हमारी टोटल इनिशियल है जो हमें फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर फ़ी पे करनी है, ठीक है। क्योंकि आपको यहाँ पर आते सारी जॉब नहीं मिलेगी, ठीक है, तो आपके ऊपर एक बर्डन बन जाएगा कि आपको आते सार फीस पे करनी पड़ेगी, तो आपको ऑब्वियसली अपने होम कंट्री से मंगवानी पड़ेगी। तो इस चीज़ का आपने लाजमी ख्याल रखना है। अब मैं बात करता हूँ सेकंड पॉइंट की, वो है भाई अकोमोडेशन की, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं वो यही पूछते हैं कि यार हम लोग कैसे बुक करें, कहाँ से बुक करें। उसके अंदर बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो गलती कर लेते हैं कि एडवांस अपनी होम कंट्री से पे कर देते हैं, ठीक है। वो सबसे बड़ा उनके लिए इशू होता है। यहाँ पर आते हैं एयरपोर्ट्स पे बैठे फिर मुझे मैसेज कर रहे होते हैं या कोई रोड पे बैठा होता है, अहमद भाई यार हमें अकोमोडेशन नहीं मिल रही, जिनके साथ हमने कॉन्टैक्ट किया था वो फ़ोन नहीं उठा रहे। तो कभी भी यार, कभी भी आप लोग पहले पे ना करो, यहाँ पर सारे देसी लोग हैं वो पैसे खा जाते हैं, ठीक है। तो ऐसी गलती बिल्कुल भी ना करो। स्टिल अगर आपको कोई भी अकोमोडेशन नहीं मिल रही तो आप लोग Amber Student पर जाके अपनी अकोमोडेशन बुक कर सकते हो, क्योंकि Amber Student बेसिकली ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि आपको ऑल ओवर the UK, पूरे यूके के अंदर आपको अकोमोडेशन प्रोवाइड करता है। और इस टाइम इनकी ऑफर भी चल रही है, ठीक है, जो कि मैंने शुरू में बताया था कि आपके लिए गुड न्यूज़ है कि आप लोगों को 50 पाउंड जो है वो कैशबैक भी मिलने वाला है। उसके साथ साथ एक लकी विनर ऐसा होगा जिसको उसके पूरे महीने का रेंट वापस मिल जाएगा। और 5 जुलाई से ये कंपटीशन शुरू हो चुका है, ठीक है, और 15 अगस्त तक ये चलने वाला है। और इसका जो विनर होगा वो 25 अगस्त को भाई अनाउंस कर दिया जाएगा। और सबसे बड़ा रूल इसका ये है कि भाई आप लोगों को मेरे लिंक के थ्रू बेसिकली इसको बुक करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप लोगों को कैशबैक भी मिलेगा और उसके बाद ही आप लोग कॉम्पिटिशन के अंदर एंटर कर पाओगे। तो भाई लिंक जो है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर छोड़ रहा हूँ, तो आप लोग जाके अपनी अकोमोडेशन बुक कर सकते हो। अब हम बात करते हैं तीसरी चीज़ की। तो भाई तीसरी चीज़ में सबसे बड़ी गलती क्या आती है कि स्टूडेंट्स क्या सोचते हैं कि हमें जाते सार वहाँ पर जॉब मिल जाएगी। तो भाई ऐसा सिनेरियो अभी बिल्कुल भी यहाँ पर नहीं चल रहा कि आपको जाते साथ जॉब मिल जाएगी। उसके लिए मैं आपको दो चीज़ें रिकमेंड करूँगा, एक जो आपको पाकिस्तान से करनी है और दूसरी जो आपको यहाँ पर आके करनी है। पाकिस्तान से आप लोग क्या कर सकते हो कि भाई आप लोग स्किल सीख सकते हो, ठीक है। अब आप लोग सितंबर इंटेक के अंदर आ रहे हो तो मैं आपको स्पेशल ये चीज़ें बता रहा हूँ कि सितंबर इंटेक के अंदर बेसिकली आगे जॉब मार्केट अच्छी हो जाती है, ठीक है, क्योंकि मुझे ये इंटेक भी पसंद है इसी वजह से, क्योंकि इस टाइम के ऊपर जो है न्यू ईयर भी आ रहा था, उसके साथ साथ यहाँ पर आपको पता है कि क्रिश्चियन बहुत ज़्यादा है, तो भाई यहाँ पर हैप्पी न्यू ईयर भी बहुत ज़ोरों शोर से मनाया जाता है। तो यहाँ पर जो विज़िट वीज़ा पे लोग आते हैं ना वो बहुत ज़्यादा आते हैं, तो आपके पास यहाँ पर जॉब्स जो हैं वो ज़्यादा खुल जाती हैं। तो मैं आपको ये कहूँगा कोई ना कोई अपना स्किल सीख के आओ, सबसे पहले अपनी इंग्लिश लैंग्वेज जो है भाई वो अच्छी करके आओ, लिसनिंग अच्छी करके आओ, स्पीकिंग अच्छी करके आओ, उसके लिए ये है कि जो फ्रंट रोल के ऊपर आपको रोल्स अच्छे मिल सकते हैं, वरना स्टूडेंट्स क्या कहते हैं, वो उनकी इंग्लिश अच्छी नहीं होती, वो बैक किचन के अंदर ही काम करते रहते हैं और उसके बाद उनका जो कॉन्फिडेंस होता है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाता है, ठीक है। फिर वो पीछे ही काम करते रहते हैं, कभी फ्रंट डेस्क के ऊपर नहीं आते। फ्रंट डेस्क के ऊपर आपको जो है वो पैसे भी अच्छे मिलते हैं। तो ये चीज़ आपको पाकिस्तान से करके आनी है। उसके अलावा स्किल्स आपके ऊपर डिपेंड करते हैं, आप किस स्किल के अंदर अच्छे हो। मैं हमेशा यही कहता हूँ कि किसी को ओवरटेक ना करो, ये ना ट्राई करो कि यार वो ये कर रहा है तो मैं भी ये चीज़ करता हूँ, ठीक है। तो ऐसा नहीं है, जिसका नसीब है उसको वही मिलना आता है। जिस चीज़ में आप अच्छे हो, मैं आपको यही कहता हूँ, आप वही सीख के आओ। बहुत से स्टूडेंट जो कहते हैं यार मुझे बार्बर का काम पसंद है, तो भैया आप बार्बर का सीख के आ सकते हो। फीमेल हो तो यहाँ पर भाई नेल्स का काम जो है वो बहुत ज़्यादा चलता है, ठीक है, तो आप वो भी सीख के आ सकते हो। इसके साथ साथ बहुत सारी और भी जॉब्स हैं, ठीक है, और जॉब्स बेसिकली आपको ज़्यादा मिलने वाली है, क्योंकि आप लोगों को कैश इन हैंड के लिए भी यहाँ पर ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ेगा उस टाइम के ऊपर और बाद में भी, ठीक है, क्योंकि कैश इन हैंड के साथ ही बेसिकली आप लोगों की यहाँ पर फीस जो है वो कवर होती हैं। तो उसके अंदर वही ज़्यादातर जो चिकन शॉप्स है उसी का काम चलता आता है, या रिपेयरिंग, फ़ोन रिपेयरिंग वगैरह का काम हो गया, तो इस तरह के काम ज़्यादा चलते हैं। तो आप लोग वो भी अपनी होम कंट्री से सीख के आ सकते हो। इधर आके आपको क्या करना है कि आते सार आपको हर जगह अप्लाई करना है। मैं हमेशा ये कहता हूँ, एक जगह अप्लाई ना करो, सौ जगह अप्लाई ना करो, हज़ार जगह कम से कम अप्लाई करो। अपनी सीवी को यूके फॉर्मेट की तरह रेडी करो, ठीक है। फेक, जितने फेक उसके अंदर एक्सपीरियंस डाल सकते हो। किसी भी जॉब में आप अप्लाई कर रहे हो, ये मैं हर स्टूडेंट को कहता हूँ, किसी भी फॉर एग्जांपल आप यहाँ पर के एफ सी में ही जा रहे हो, ठीक है, चलो के एफ सी के अंदर अब आपने उनको ये नहीं बताना कि मैंने कभी काम किया ही नहीं है, उनको बताओ कि भाई होम कंट्री के अंदर भी मेरे पास एक्सपीरियंस है। बेशक झूठा मोटा के एफ सी का ही डाल दो कि मैंने अपनी होम कंट्री के अंदर भी के एफ सी के अंदर काम किया है। वो कभी भी आपसे ये नहीं पूछने वाले कि सी वी दिखाओ, फलाना दिखाओ, ठीक है, वो कहेगा इट्स ओके, ठीक है। उसके बाद आपको सिखाते हैं, बेसिकली आपको सिखाएंगे, उसके बाद ही रखेंगे। तो अपनी सीवी बनाओ और उसको वैसे ही तैयार करो कि जहाँ पर भी आप, लाइक फॉर एग्जाम्पल आप एज अ वेटर अप्लाई कर रहे हो या कहीं भी अप्लाई कर रहे हो, सेम सीवी आप उस तरह की तैयार कर लो कि आपके पास उस चीज़ का एक्सपीरियंस है, ठीक है। बेशक उसके अंदर आपको कोई फेक लेटर्स वगैरह भी डालने हैं तो आप वो भी डाल सकते हो, कोई ऐसा मसला नहीं है कि वो आप लोगों से पूछेंगे कि आप लोगों ने वहाँ काम किया नहीं किया, पूछेंगे तो कह देना हाँ भाई मैंने काम किया हुआ है। लास्ट पे मैं बात करूँ तो भाई ये गलती हर स्टूडेंट करता है, ठीक है, अपने साथ क्या करता है, सात सौ आठ सौ पाउंड लेके आ जाता है, ठीक है। तो इट्स नॉट फेयर. आपको बेसिकली करना है कि कम से कम अपने साथ टू थाउजेंड पाउंड लेके आओ, क्योंकि अब वो टाइम नहीं है जिस टाइम पे मैं आया था, उस टाइम पे हज़ार पाउंड इजीली चल जाता था, लेकिन इस टाइम के ऊपर आपसे वो एडवांस भी लेगा, ठीक है, उसके बाद रेंट अलहदा लेगा, तो कम से कम अगर फोर हंड्रेड है ना तो आपसे टू हंड्रेड या फोर हंड्रेड पूरा का पूरा वो एडवांस भी ले सकता है, ठीक है। तो आपका आठ सौ पाउंड तो सीधा सीधा ऐसे ही चला जाएगा। उसके बाद आपके पास यहाँ पर ट्रैवल करना है, आपने कुछ रेल कार्ड वगैरह बनाने पड़ सकते हैं अगर यूनिवर्सिटी आपकी दूर है, आपने खाना पीना है तो भाई आपके पास नेक्स्ट मंथ का रेंट भी होना चाहिए। जैसे कि मैंने बताया आते ही जॉब नहीं मिलती, टाइम लगता है, ठीक है। तो आपके पास कम से कम नेक्स्ट मंथ का रेंट और आपके एक्सपेंसेस होने चाहिए, ठीक है। फिर आप यहाँ पर इजीली सर्वाइव कर सकते हो, वरना फर्स्ट मंथ आप खुद ही कहोगे कि यार मैं थक गया हूँ, कहाँ फंस गया हूँ, मेरे पास पैसे नहीं है, ये वो घर दोबारा तंग करोगे। तो भाई ये चीज़ अपने साथ करके लाना।
पैसे अपने साथ कम से कम 2000 पाउंड लेके आना, तो फिर आप यहाँ पर इजीली सर्वाइव कर पाओगे। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो से आप लोगों को थोड़ी सी कोई हेल्प मिली होगी। हेल्प मिली है तो भाई वीडियो कर देना लाइक, चैनल पर नहीं हो तो चैनल करना सब्सक्राइब। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।